कक्षा अष्टम के सभी विद्यार्थियों का ऑनलाइन नैतिक शिक्षा पठन कार्यक्रम में स्वागत है। आज हम नैतिक शिक्षा पुस्तक के दूसरे पाठ, ईश्वर का सर्वश्रेष्ठ नाम, शीर्षक पाठ का अध्ययन करेंगे। इस पाठ में ओम की महिमा का बखान किया गया है। जैसे पहला, ओम नाम भगवान का सर्वानंद निधान सब नामों में श्रेष्ठ बताया गया है, जो वेदों में बखान किया गया है। दूसरा है, ओम नाम के जप से मनुष्य धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष सभी सुखों का स्वामी बन जाता है। तीसरा, ओम जप से वाणी में पवित्रता आती है। चौथा, ओम के जप से मनुष्य की सभी शुभकामनाएँ पूर्ण हो जाती हैं। पांचवा, ओम नाम को इस संसार का एकमात्र रत्न कोश बताया गया है। विश्व के सभी रत्न कोशों को प्राप्त कर लेने से जितना आनंद प्राप्त होता है, उससे अधिक आनंद ओम नाम के अमृत रस से भक्तों को प्राप्त होता है। अर्थात हम जितने भी तरह के रत्न अर्थात हीरे जवाहरात प्राप्त करके खुश होते हैं, उससे भी अधिक खुशी भक्तों को तब होती है जब ओम नाम का अमृत रस प्राप्त होता है। छठा, ओम जगत का अनुपम आधार है, अर्थात ईश्वर ही पूरे संसार को चलाता है और संभालता है। सातवां, ओम नाम का गुणगान करने वाला व्यक्ति किसी से पराजित नहीं होता है, अर्थात ओम के गुणगान करने वाला मनुष्य अपने अच्छे कर्मों को करते हुए सदा उन्नति करता है, वह कभी अपने कामों में असफल नहीं होता है। आठवां, ओम नाम मानव के मन मंदिर की ज्योति का प्रकाश है, अर्थात ओम नाम के जप से मनुष्य का मन शांत और प्रसन्न चित्त रहता है, उसे किसी तरह की दुश्चिंताएँ नहीं सताती हैं। दसवां, ओम नाम के जप से रसना रसीली हो जाती है। रसना का अर्थ है जीव, जिसे हम स्वाद लेते हैं। अर्थात यदि हम मीठी चीज़ों का सेवन करते हैं तो मुंह का स्वाद बढ़ता रहता है। उसी तरह ओम के जप से हमारे मुंह से, हमारी जीभ से प्रेम की भाषा निकलती है, जो श्रोता, श्रोतों के या श्रोताओं के मन को खुशी देती है। दसवां, ओम नाम का जप करने से मानव विश्व के वैभव का स्वामी बन जाता है। अर्थात प्रतिदिन स्थिर मन से जब हम ईश्वर के गुण गाते हैं तो हमें ऐसा लगता है मानो संसार की सुख समृद्धि ऐश्वर्य के हम मालिक बन गए हों। ग्यारहवां, ओम नाम का जप करने वाला जीवन संग्राम में कभी निराश नहीं होता है। अर्थात जो व्यक्ति प्रतिदिन पूरी श्रद्धा से ईश्वर के नाम के गुण गाता है, वह अपने जीवन में आने वाले संघर्षों या विपत्तियों से दुखी नहीं होता है, वरन उनसे छुटकारा हेतु उसे हर संभव समाधान प्राप्त होते रहते हैं। बारहवां है, ओम नाम को प्राप्त कर लेने से ऐसी निष्ठा बन जाती है कि मानव लाख कामों को छोड़कर ओम नाम के जप में मग्न हो जाता है। बहुत बार मनुष्य अपने कामों को पूर्ण करने हेतु दूसरों पर निर्भर करता है। उसी प्रकार हम अपने जीवन के कष्ट, विपत्तियों अथवा दुखों से निजात पाने हेतु ईश्वर की कृपा दृष्टि की आस बनाए रखते हैं और हमारे विश्वास के फलस्वरूप इनसे जब छुटकारा मिल जाती है तो मनुष्य का विश्वास ईश्वर के प्रति गहरा होता जाता है। अतः वह प्रतिदिन सभी काम करने से पहले ईश्वर को याद करता है। ईश्वर के अनंत गुणों के कारण ही उसे अनंत और सृष्टिकर्ता आदि जो नाम हैं वे ईश्वर के विभिन्न गुणों के कारण ही हैं, लेकिन ईश्वर का निज और सर्वश्रेष्ठ नाम ओम को ही माना गया है। ओम के अ, उ, म ये तीन अक्षर सृष्टि के आदि, मध्य और अंत के प्रतीक हैं। अर्थात ईश्वर सृष्टि को उत्पन्न करते हैं, वही पालन करते हैं और अंत में समेट भी लेते हैं। सत्यार्थ प्रकाश के प्रथम समुल्लास के प्रारंभ में ओंकार शब्द को परमेश्वर का सर्वोत्तम नाम बताया गया है। सारे शास्त्रों में ओम को ही परमात्मा का निज नाम भी बताया गया है। यह हमें हर मुश्किलों से बचाता है। अतः भगवान का नाम हमारी परंपरा में जन्म लेते ही बच्चे को मंत्र के रूप में दे दिया जाता है। गुरुदेव जी, गुरु नानक देव जी महाराज ने भी कहा है, एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख, अर्थात ओम और ओंकार दोनों का तात्पर्य एक ही है। उपनिषदों ने स्पष्ट कहा है, ओंकार एवेदम सर्वम, अर्थात यह सब कुछ ओम ही है, जो पहले था, जो है, जो आगे होगा, सब ओंकार है। अर्थात ओंकार सदा रहता है और जब यह सब कुछ नहीं रहता तब भी ओंकार विद्यमान रहता है। ओम सारे रसों का अंतिम सार है। जो उपासक सर्वव्यापी परमेश्वर का ओम के द्वारा ध्यान करते हैं, वह ब्रह्म को पाते हैं। तो निश्चित रूप से ओम का मानसिक जप हृदय में ज्योति प्रकट करता है, परंतु यह होंठ या कंठ से नहीं, परंतु हृदय से। हृदय द्वारा जप के संबंध में यह कहा गया है, जब ही नाम हृदय धर्यो भयो पाप को नाश, जैसे चिंगी आग की पड़ी पुराने घास। अर्थात कहने का मतलब है कि जैसे ही हम हृदय में भगवान को याद करते हैं, हमारे सारे पाप नाश हो जाते हैं। जिस प्रकार आग की छोटी सी चिंगारी पुराने घास अर्थात सूखे हुए घास पर पड़ने से तुरंत आग लग जाती है। तो प्यारे बच्चों, आप इससे अध्ययन करें और प्रश्नों के उत्तर भी पढ़ें।